हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी। आपका स्वागत है volcano IAS के इस प्लेटफॉर्म पे। स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें इस लेक्चर की, तो ये लेक्चर हमारा पॉलिटी सीरीज़ का लेक्चर है और इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करेंगे special office officer for linguistic minority, जो हमारी एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इसके साथ ही इस लेक्चर के अंदर फ्रेंड्स हम डिस्कस करेंगे कि हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो प्रोविजंस हैं लैंग्वेज से रिलेटेड, जैसे हम बात करें तो हमारे शेड्यूल लैंग्वेज कौन-कौन सी हैं, जो हमारी ट्वेंटी टू Scheduled लैंग्वेज हैं वो किस तरीके से ऐड गई की गई, कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू उनको ऐड किया गया। इसके अलावा फ्रेंड्स हम अगर हम बात करें, अब यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो हमारी सिक्स क्लासिकल लैंग्वेज हैं उनके बारे में भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो लिंग्विस्टिक ऑफिसर ऑन minorities की ये लिंग्विस्टिक minorities का जो ऑफिस, ऑफिसर है, इसके साथ साथ हम लैंग्वेज के जो भी प्रोविजंस हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। कोई जो हमारी एंडेंजर्ड हो गई हैं कोई लैंग्वेज, तो उनको बचाने के लिए किस तरीके से गवर्नमेंट के द्वारा कोशिश की जा रही है, कौन सा हमारा इंस्टीट्यूशन है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो हमारी आई, न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो हमारी आई, तो उसके अंदर कितनी लैंग्वेज हैं जिनको अलाउ किया गया है teaching के लिए। तो फ्रेंड्स ये हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपको पता होना चाहिए इन प्रोविजंस के बारे में। 2021 में भी एक लैंग्वेज से रिलेटेड एक क्वेश्चन था प्रीलिम्स के अंदर में। इससे पहले भी क्लासिकल लैंग्वेज पे क्वेश्चन पूछा था कि लेटेस्ट कौन सी क्लासिकल लैंग्वेज है वो ऐड की गई है एज ए क्लासिकल लैंग्वेज के रूप में, तो हमको वो जो सिक्स क्लासिकल लैंग्वेज है उनके बारे में पता होना चाहिए। अभी रिसेंटली एक डिमांड चल रही थी महाराष्ट्र से कि मराठी जो लैंग्वेज है उसको क्लासिकल लैंग्वेज का स्टेटस दे दिया जाए, तो जो मराठी लैंग्वेज है उसको क्लासिकल लैंग्वेज का स्टेटस क्यों नहीं दिया गया, क्या-क्या प्रोविजंस होते हैं जब किसी भी लैंग्वेज को अगर क्लासिकल लैंग्वेज का स्टेटस देना है तो उसके लिए। तो इन सब जो टॉपिक्स हैं जो लैंग्वेज से रिलेटेड, जो भाषा से रिलेटेड, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उन सब टॉपिक्स के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर के अंदर। तो फ्रेंड्स आज का जो डिस्कशन है, आज का जो ये हमारा लेक्चर है, इसको स्टार्ट करते हैं और इन टॉपिक्स के बारे में जानते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें जो लिंग्विस्टिक ऑफिसर है minorities के लिए, उनके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो special officer on linguistic linguistic language से रिलेटेड, माइनॉरिटी लैंग्वेज से रिलेटेड हम बात करें तो ओरिजिनली ये जो ऑफिस है फ्रेंड्स, ये ओरिजिनली ये ऑफिस हुआ नहीं करता था आ, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। तो बहुत बार आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा प्रीलिम्स के अंदर में, कोई भी एग्जाम के अंदर में, क्या ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन में बिलोंग करता था या नहीं करता था ये ऑफिस। तो फ्रेंड्स ओरिजिनली हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर special officer for linguistic minorities नहीं हुआ करता था, ओरिजिनली नहीं हुआ करता था। बाद में जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट्स फ्रेंड्स आपको पता होगा कि कैसे यहाँ पे वन लैंग्वेज वन स्टेट की डिमांड है वो कंटिन्यू इंक्रीज होती है। अगर हम बात करें कि पोटी श्री माल्लू हैं, उनके द्वारा ये डिमांड है वो इंक्रीज की जाती है आंध्र प्रदेश के लिए, बेसिकली जो तमिल तेलुगु स्पीकिंग पीपल्स हैं उनके लिए, और तमिल स्पीकिंग पीपल मद्रास एक स्टेट हुआ करता था, तो हम जो आंध्र प्रदेश के लोग हैं वो तमिल हैं, तेलुगु लैंग्वेज बोलते हैं, तो उनकी डिमांड थी कि हम तेलुगु बोलने वाले जो लोगों को है ना एक जगह अलग कर दिया जाए, हमको बिल्कुल अलग कर दिया जाए, एक अलग से स्टेट क्रिएट किया जाए। इसके लिए गवर्नमेंट के द्वारा बहुत सारी कमेटीज़ बनाई जाती हैं। सबसे पहले एस के धर कमेटी आती है, फिर कांग्रेस के द्वारा जेवीपी कमेटी बनती है, कांग्रेस के द्वारा बनती है फ्रेंड्स जेवीपी कमेटी, गवर्नमेंट की नहीं थी। पहले एस के धर आएगी, फिर जेवीपी आएगी, फिर फजल अली कमीशन आएगा। फजल अली कमीशन भी इसको रिजेक्ट कर देता है कि एक लैंग्वेज के बेसिस पे आप कोई भी स्टेट को क्रिएट नहीं कर सकते, क्योंकि उनका जो मानना था वो एक सही बात है। क्या अगर आप बात करो डायलेक्ट की भी, कोई लैंग्वेज का जो बोलने का जो तरीका होता है, डायलेक्ट की बात करें तो डायलेक्ट की आप देखिए फ्रेंड्स कि जो up to the ten kilometre या एट किलोमीटर के अंदर डायलेक्ट है वो चेंज होता है। अगर आप अपने आसपास के एरियाज़ के अंदर भी देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि जैसे ही दस पंद्रह किलोमीटर का एरिया आप क्रॉस करोगे आपके कोई भी प्लेस से, तो वहाँ से जो बोलने का तरीका है वो चेंज होगा। तो हर टेन किलोमीटर ट्वेंटी किलोमीटर पे हमारे कंट्री के अंदर डायलेक्ट जो क्रिएट चेंज होता है। डायलेक्ट अगर चेंज होता है तो फ्रेंड्स इतने सारे जो स्टेट्स हैं उनको कैसे क्रिएट किया जाएगा, फिर डायलेक्ट बेसिस पे भी डिमांड है वो इंक्रीज होने लगेगी। तो इस वजह से वन लैंग्वेज वन स्टेट के स्टेट्स क्रिएट नहीं किए गए, लिंग्विस्टिक एंड कल्चरल जो होमोजिनिटी है उसके बेसिस पे स्टेट्स को क्रिएट किया गया बाद में। अगर हम फ्रेंड्स बात करें तो ये जो हमारी special officer for linguistic minorities की जो ऑफिस है ये भी बाद में स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के थ्रू आती है फ्रेंड्स। तो ये सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट था हमारा, सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट, उसके थ्रू इस ऑफिस को ऐड किया गया आर्टिकल 350 बी के थ्रू। 350 ए क्या है friends, instruction in the mother tongue से रिलेटेड है 350 ए, वो भी सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ही ऐड किया गया था। Basically article 350 is related to the जो लैंग्वेज से रिलेटेड ही इसके अंदर प्रोविजंस हैं। तो यह हमारा आर्टिकल 350 बी के थ्रू इसको कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया गया कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। और इस अगर बात करें कि यहाँ पे बताया गया, कुछ प्रोविज़न बताए गए कि यहाँ पे एक ऑफिसर होगा, special officer for linguistic minority, जो linguistic minorities हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए ऑफिसर होगा, और जिसका जो अपॉइंटमेंट है वो यहाँ पे प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाएगा। कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है तो प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंटमेंट किया जाएगा। तो फ्रेंड देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अपॉइंटमेंट किसके द्वारा किया जाएगा, प्रेसिडेंट के द्वारा। इसके अलावा अगर हम बात करें कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, आर्टिकल के अंदर मेंशन है 350 बी के अंदर में। क्या ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर हुआ करती थी ये जो इंस्टीट्यूशन है जो? नहीं फ्रेंड्स, ओरिजिनली ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं थी। बाद में जब स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसको ऐड किया गया, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के थ्रू इसको ऐड किया गया। स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो हमारे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसके बाद में हमारे स्टेट्स हैं जो पहले A B C and D के अंदर डिवाइड होते थे, उनको फिर 14 एंड 6 कर दिया जाता है सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू। इसके अलावा बात करें कि जो ऑफिसर होगा, special officer होगा, ये इसके द्वारा जो इन्वेस्टिगेट किए जाएंगे linguistic minorities से रिलेटेड जो भी प्रोविजंस हैं, जो भी उनको सेफगार्ड करना है उससे रिलेटेड। इसके अलावा इनको प्रेसिडेंट को अपनी रिपोर्ट है वो सबमिट करनी पड़ेगी और प्रेसिडेंट उस रिपोर्ट को पार्लियामेंट के अंदर रखेंगे, बोथ हाउस ऑफ पार्लियामेंट के अंदर में। तो फ्रेंड्स कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा क्या ये अपनी रिपोर्ट है वो डायरेक्टली पार्लियामेंट को सबमिट करते हैं, टेबल ऑन द पार्लियामेंट, जो भी पार्लियामेंट के हाउसेज हैं वहाँ पे टेबल करते हैं। तो फ्रेंड्स ये स्टेटमेंट गलत होगा, रॉन्ग होगा। अगर हम बात करें राइट क्या होगा फ्रेंड्स कि ये अपनी जो रिपोर्ट है वो सबमिट करते हैं प्रेसिडेंट को। He would report president on the matter of such interval as the president may direct, और ये प्रेसिडेंट को अपनी रिपोर्ट सबमिट करेंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से क्वेश्चन आते हैं यूपीएससी के अंदर में। अगर आप यूपीएससी के कोई भी पेपर्स को उठा के देखोगे, एक टर्म को चेंज कर देंगे, एक शब्द को चेंज कर देंगे, और वो आपसे जो बेसिक फैक्ट्स हैं, बेसिक डिटेल्स हैं, उनसे ही क्वेश्चन पूछते हैं प्रीलिम्स के अंदर में। तो फ्रेंड्स अब अगर हम बात करें कि नेक्स्ट अगर हम बात करें, इनके अलावा इनकी जो क्वालिफिकेशंस हैं ये कुछ भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं डिफाइन की गई है। Constitution does not specify the qualification, tenure, salary, allowance, service condition and procedure for removal of special officer for linguistic minorities. तो ये फ्रेंड्स कुछ बातें थी इसमें special officer for linguistic minorities के बारे में। इसके अलावा अगर हम बात करेंगे इनका जो प्रेजेंट स्टेटस है उसके बारे में बात करें तो linguistic minority special officer for linguistic minorities की जो ऑफिस है 1957 में पहली बार क्रिएट की जाती है फ्रेंड्स। 1957 में पहली बार क्रिएट की गई। आर्टिकल 350 बी हमने देखा है। इसके अगर ऑफिस की बात करें, हेडक्वार्टर इनका होता है इलाहाबाद के अंदर में। कुछ रीजनल हेडक्वार्टर भी हैं तीन, जिसके एक, एक इंपॉर्टेंट है बेलगाम के अंदर में, चेन्नई के अंदर में और कलकत्ता के अंदर में। बेलगाम, चेन्नई एंड कलकत्ता। बेलगाम आपको पता होगा, हमारी जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में भी एक बार इसका मेंशन आता है कि गांधी जी एक सेशन को हेड करते हैं, only session headed by the हमारे महात्मा गांधी जी के द्वारा जो कांग्रेस का सेशन था वो बेलगाम के अंदर होता है। तो आप बेलगाम का एक मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के अंदर वो इंपॉर्टेंस है। इसके अलावा जैनिज्म से रिलेटेड भी आपको वहाँ चीज़ें मिलेंगी, जैनिज्म के रिलेटेड वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बेलगाम का जो प्रेजेंस है, श्रवण बेलगोला एंड बेलगाम, ये जो एरियाज़ हैं।
इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें, हमने देखा special officer for linguistic minorities को किस तरीके से अपॉइंट किया जाता है। ओरिजिनली कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर इनकी पोजीशन नहीं थी। सेवन्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के बाद में ये ऑफिस है उसको क्रिएट किया गया, जो बेसिकली 1957 में आती है। हेडक्वार्टर इनका कहाँ पे है? इलाहाबाद के अंदर है, जिसको चेंज कर, जिसका नेम चेंज कर दिया गया है फ्रेंड्स, ये प्रयागराज आएगा, प्रयागराज के अंदर है। इलाहाबाद का जो नेम है वो चेंज कर दिया गया। प्रयागराज वैसे भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, त्रिवेणी संगम है वहाँ पे, तीन नदियों का संगम है। इसके अलावा एक अगर आपको हिंदी लिटरेचर के अंदर थोड़ा सा भी इंटरेस्ट होता तो वहाँ पे संगम बोला करते थे, जो तीन कवि हुआ करते थे, महाकवि निराला और दो कवि और हुआ करते थे। अगर आपको पता हो तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताना फ्रेंड्स। तो वो इलाहाबाद के अंदर रहा करते थे, तो ऐसे बोला जाता था कि हिंदी जो लिटरेचर है उसके अंदर बोला जाता है कि जो इलाहाबाद है, जो प्रयागराज है, वहाँ पे दो संगम हैं, एक तो कवियों का संगम है, दूसरा नदियों का संगम है। इसके अलावा फ्रेंड्स ये जो इसके द्वारा जो कमिश्नर होगा, special officer for linguistic minorities, उनको जो असिस्ट करेंगे, उनके डिप्टी कमिश्नर भी होंगे, असिस्टेंट कमिश्नर भी होंगे। वो बेसिकली यहाँ पे जो स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, उनके द्वारा अपॉइंट किया जाएगा। और ये बेसिकली अगर हम बात करें मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटीज अफेयर्स के अंदर ये और गिरती है ये ऑफिस है जो, और ये अपनी जो रिपोर्ट है वो सबमिट करते हैं प्रेसिडेंट को through the union minister for minority affairs के द्वारा। तो माइनॉरिटी अफेयर जो मिनिस्ट्री है, माइनॉरिटी जो मिनिस्ट्री है उसके अंदर में ये जो ऑफिस है वो गिरती है, उस मिनिस्ट्री के अंडर में ये आती है। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें कि क्या-क्या फंक्शन होंगे special officer for linguistic minorities के, इनके द्वारा इन्वेस्टिगेट किया जाएगा, सेफ गार्ड किया जाएगा लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ को। ठीक है फ्रेंड्स, इसके अलावा प्रेसिडेंट को अपनी रिपोर्ट सबमिट करेंगे कि कौन सी status, implementation of constitution, national agreed safeguard for the linguistic minorities. इसके अलावा मॉनिटर करेंगे कोई भी जो प्रॉब्लम्स हैं, कॉन्फ्रेंस हैं, सेमिनार्स हैं, ऐसे रिव्यू करते रहेंगे। क्या आप देखिए फ्रेंड्स, इंडिया में प्रेजेंटली अर्बनाइजेशन काफ़ी ज़्यादा हो रहा है। जैसे हम बात करें कि सेंसस जो 2011 है उसके, उसके according 31% Indian peoples lived in the urban areas. तो जो आप नेटिव प्लेस पे होते हो, जो आपकी एक जनरेशन पहले जो लोग आपके पेरेंट्स हैं या ग्रैंड पेरेंट्स जो लैंग्वेज बोला करते थे, वो लैंग्वेज अगर आप माइग्रेशन की वजह से अर्बन एरियाज़ के अंदर सेटल डाउन हो गए हो तो आप वो अपनी जो लोकल लैंग्वेज है, जो नेटिव लैंग्वेज है, उसको आप भूल रहे हो। तो इस वजह से बोला जाता है कि इंडिया के अंदर बहुत सारी लैंग्वेज हुआ करती थी, वो लैंग्वेज धीरे धीरे विलुप्त हो रही हैं, वो धीरे धीरे फेज आउट हो रही हैं, क्योंकि जो न्यू जनरेशन जो आ रही है वो न्यू जनरेशन के द्वारा उन वर्ड्स को यूज नहीं किया जा रहा। और यहाँ पे बाईलिंगुअल वाला जो कॉन्सेप्ट है, जैसे अगर हम बात करें कि हिंदी या इंग्लिश, या अगर बात करें कि कुछ जो मेजर लैंग्वेज हैं कुछ एरियाज़ के अंदर, जैसे आप पंजाब के अंदर पंजाबी है, हरियाणवी है, राजस्थानी है, इस टाइप की जो लैंग्वेज है, अवधी है, तो ये टाइप की लैंग्वेज आप यूज़ कर रहे हो। बट आप अगर बात करें कि आपकी जो नेटिव लैंग्वेज होगी, नेटिव अगर हम बात करें कि अगर हरियाणा की बात करें तो हरियाणा के अंदर भी टेन टू ट्वेल्व टाइप की लैंग्वेज बोली जाती हैं। एक एक साइड में ब्रज बोली जाती है, एक साइड में अहीरवाटी बोली जाती है, एक साइड में देशवाली बोली जाती है। तो इस टाइप की बहुत सारी बहुत सारी लैंग्वेज होती हैं किसी भी स्टे, स्टेट के अंदर में। तो वो लैंग्वेज का जो धीरे धीरे जो पहले बेस अगर ज़्यादा लोग बोला करते थे, अब वो न्यू जनरेशन जैसे जैसे अर्बनाइजेशन की वजह से, माइग्रेशन की वजह से ये लैंग्वेज ख़त्म होती हुई जा रही हैं। तो इसके इनको सेफ गार्ड करने से रिलेटेड भी इनके प्रोविजंस हैं। ये इनके special officer for linguistic minorities के द्वारा वर्क किया जाता है। अगर हम बात करें ऑब्जेक्टिव का, ऑब्जेक्टिव यही है कि जो linguistic minorities हैं उनको इक्वल अपॉर्चुनिटी देना, ये इनको सेफ गार्ड करना, यूटीज़ के अंदर कॉन्फ्रेंस प्रोवाइड करना, यूटीज़ स्टेट्स के अंदर में उनको गाइडलाइंस देना, तो ये सब इनके कुछ ऑब्जेक्टिव हैं। Special officer for linguistic minorities के द्वारा इन ऑब्जेक्टिव्स को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जाती है। अगर हम बात करें फ्रेंड्स हमारे एट शेड्यूल के अंदर में, ओरिजिनली जो हमारा आठवां शेड्यूल है, आठवें शेड्यूल के अंदर में, एट शेड्यूल के अंदर में ओरिजिनली लैंग्वेज हुआ करती थी फोर्टीन। हमारे जब स्टार्ट किया गया कॉन्स्टिट्यूशन के इम्प्लीमेंटेशन के समय में फोर्टीन लैंग्वेज हुआ करती थी और प्रेजेंटली यहाँ पे लैंग्वेज है बाईस। तो फ्रेंड्स हम सबसे इम्पोर्टेंट बात ये है कि बाईस लैंग्वेज हैं, ओरिजिनली यहाँ पे फोर्टीन हुआ करती थी। तो आपको सबसे पहले तो पता होना चाहिए कि फोर्टीन लैंग्वेज कौन सी थी, तो आप इनके बारे में ज़रूर रीड करना एक बार, आप देखने की कोशिश करना। और फ्रेंड्स यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे राजस्थानी लैंग्वेज के द्वारा भी राजस्थान के अंदर भी लोग इसका जो प्रोटेस्ट कर रहे थे आज से चार से पाँच साल पहले कि राजस्थानी को ऐड किया जाए इसके अंदर में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखिए राजस्थानी एक डायलेक्ट माना गया है, उसको लैंग्वेज का रूप नहीं माना गया है, तो क्लासिकल लैंग्वेज का हिस्सा नहीं है। यूपीएससी में जब मैक्सिमम टाइम जब क्वेश्चन पूछती है किसी भी टॉपिक से ऐसे, तो ये टॉपिक न्यूज़ के अंदर होते हैं। फिर एक जो एक या दो टॉपिक है वो न्यूज़ के अंदर जो रहेगा उन्हीं को डाल दिया जाता है, बाकी आपका नॉलेज टेस्ट किया जाता है। जैसे यहाँ पे राजस्थानी अगर डाल दिया जाएगा तो बहुत सारे बच्चे सोचेंगे हो सकता है शेड्यूल लैंग्वेज हो, तो शेड्यूल लैंग्वेज का पार्ट नहीं है राजस्थानी, बेसिकली उसको लैंग्वेज ही नहीं माना गया है क्योंकि उसको डायलेक्ट माना गया है। अगर हम बात करें कि ये हमारी फोर्टीन लैंग्वेज थी, फोर्टीन के बाद की जो जर्नी है किस तरीके से जो ऐड हुई इसमें, इसके अंदर फ्रेंड्स एक इंपॉर्टेंट बात ये है कि इंग्लिश हमारी शेड्यूल लैंग्वेज नहीं है, इंग्लिश हमारी शेड्यूल लैंग्वेज नहीं है, ये बात हमको पता होनी चाहिए कि इंग्लिश हमारा जो शेड्यूल लैंग्वेज है उसके अंदर नहीं है। अगर हम बात करें कि जो जर्नी है, सबसे पहले सिंधी को ऐड किया गया है फ्रेंड्स। जो सिंधी लैंग्वेज है, जो सिंध का जो रीजन है हमारे, अगर अब सिंधी एक कम्युनिटी भी है उनके द्वारा बोली भी जाती है लैंग्वेज, तो twenty first constitution amendment act के थ्रू इसको ऐड किया गया। फिर के एम एन एन है, कोंकणी है, मणिपुरी है, नेपाली है, जिसको ऐड किया गया सेवेंटी वन कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू नाइनटीन नाइन्टी टू में। और बी डी एम एस जो लास्ट में ऐड किया गया, बोडो, डोगरी, मैथिली एंड संताली।
ये जो चार लैंग्वेज हैं इनको ऐड किया गया बी डी एम एस के थ्रू, इनको ninety second constitution amendment act के थ्रू ऐड किया गया। और फ्रेंड्स जो ओडिया है उसको ओरिया को ओडिया कर दिया गया, जो लैंग्वेज का नेम चेंज किया गया। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये हमारी आठ लैंग्वेज थी जिनको पहले ऐड किया गया सिंधी को, फिर हम कोंकणी, मणिपुरी एंड नेपाली जो है उनको ऐड किया गया। कोंकणी, मणिपुरी, के एम एन के कोंकणी, मणिपुरी एंड नेपाली। उसके बाद में जो चार लैंग्वेज आती हैं वो आती हैं B D M S, Bodo, Dogri, Maithili and Santali. Bodo, Dogri, Maithili and Santali. तो फ्रेंड्स ये हमारी आठ लैंग्वेज, ये हमारी जो अगर हम बात करें जो बाद में जो आठ लैंग्वेज ऐड की गई उनके बारे में यहाँ पे बात थी कि ये जो आठ लैंग्वेज ऐड करने के साथ साथ हमारी जो प्रेजेंट में ट्वेंटी टू हमारी शेड्यूल लैंग्वेज हो गई हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें कि गवर्नमेंट के द्वारा एक स्कीम भी लॉन्च की मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी के द्वारा, scheme for protection and preservation of endangered language. Endangered language को प्रिजर्वेशन से रिलेटेड है ये। मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी के द्वारा दो हज़ार तेरह में ये जो जो स्कीम है उसको लॉन्च किया गया था। इसका बेसिक काम ये था कि एंडेंजर्ड हो गई हैं वो लैंग्वेज, जैसे कोई लैंग्वेज है, कोई ट्राइबल लैंग्वेज है, ट्राइबल पीपल्स वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन होने की वजह से डेवलपमेंट इंड्यूस जो डिस्प्लेसमेंट होता है उन लोगों का, तो उसकी वजह से वो लोग अर्बन एरियाज में आ गए हैं, खुद की लैंग्वेज वो भूल गए हैं, क्योंकि अर्बन एरियाज में जो काम करने के लिए आपको लोगों से कुछ, अगर आप कोई भी छोटा मोटा भी काम कर रहे हो, कोई भी वर्क कर रहे हो, तो आपको लोगों के साथ में इंटरेक्शन करने के लिए वही लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ेगी जो मैक्सिमम आपके जो आपसे जो सामान खरीदने वाले जो लोग हैं वो आपसे कहीं यूज़ कर रहे हैं। तो आपकी जो लोकल लैंग्वेज है उसको आप धीरे धीरे भूल जाओगे। तो इस तरीके से जो लैंग्वेज हैं जो एंडेंजर्ड हो गई हैं उनको बचाने के लिए है, और ये जो स्कीम है इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा, जो किया जाएगा central institute, central institute for Indian language है जो मैसूर है कर्नाटक के अंदर, वहाँ पे लोकेटेड है। तो central institute for Indian, central institute of Indian language है, central institute for Indian language है। इसको यू, जो इस, इसके द्वारा इस स्कीम को अगर हम बात करें तो इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, मॉनिटर किया जा रहा है। अगर हम बात करें central institute of Indian language, ये मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी के अंदर आता है फ्रेंड्स, और नाइनटीन सिक्सटी नाइन के अंदर में इस इंस्टीट्यूशन का जो इस्टेब्लिशमेंट है वो हो गया था। तो मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी का जो नेम है वो चेंज कर दिया गया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के रूप में। आपको पता होना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी का जो नेम है उसको चेंज कर दिया गया है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर ही आता है। इसके अलावा अगर हम बात करें फ्रेंड्स हमारी classical लैंग्वेज की, तो छः हमारी classical लैंग्वेज हैं। सबसे पहले तमिल है, उसको डिक्लेयर किया गया, तमिल जो तमिलनाडु में बोली जाती है। फिर उसके बाद में संस्कृत को ऐड किया गया, संस्कृत को ऐड किया गया, कन्नड़ा को, कन्नड़ जो लैंग्वेज है उसको ऐड किया गया, तेलुगु ऐड किया गया, मलयालम और ओडिया।
मलयालम ऐड किया गया और ओडिया ऐड किया गया। तो हमारे आपको याद करने का जो एक तरीका है, जो हमारे सदर्न इंडिया के जो फार सदर्न के जो चार स्टेट्स हैं उनकी लैंग्वेज आप याद कीजिए। अगर हम बात करें कि मलयालम है, मलयालम जो केरला की है, कन्नड़ जो कर्नाटका की है, तेलुगु जो हम, हम बात करें कि जो आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना की है, और तमिल है जो तमिलनाडु की है। तो ये चार लैंग्वेज तो हमारे सदर्न इंडिया की, इसके अलावा संस्कृत एंड ओडिया। तो इस तरीके से सिक्स लैंग्वेज हैं। इसके अंदर यूपीएससी ने एक बार क्वेश्चन पूछा था कि अभी सबसे लेटेस्ट जो लैंग्वेज है वो कौन सी है जिसको ऐड किया गया है एज ए क्लासिकल लैंग्वेज के रूप में, तो वो ओडिया उसका आंसर था फ्रेंड्स। और ये क्वेश्चन पूछा गया था 2015 प्रीलिम्स के अंदर में। तो आपको इस तरीके से जैसे 14 में ओडिया को ऐड किया, 15 में ये क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो बेसिक को बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आप डेली न्यूज़पेपर के अंदर में कहीं ना कहीं आप देख रहे होते हो, उसी से उन्हीं टॉपिक से बेसिक जो, जो बेसिक कॉन्सेप्ट है उससे क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। तो इसलिए जब भी आप न्यूज़पेपर्स को रीड करो, मंथली मैगजीन्स को रीड करो, तो आप केयरफुली वे में रीड कीजिए फ्रेंड्स। इसके अलावा फ्रेंड्स हम बात करें किसी भी लैंग्वेज को क्लासिकल लैंग्वेज का जो स्टेटस है वो देने के लिए क्या क्राइटेरिया इंपॉर्टेंट है। वो जो लैंग्वेज है जिसको यूज़ किया जा रहा है एज ए क्लासिकल लैंग्वेज, तो उसका स्टेटस कम से कम, उसका हिस्ट्री है वो कम से कम 1500 से 2000 साल तक पुराना हो। दूसरा इसके अंदर बताया गया है कि जो एंशिएंट लिटरेचर टेक्स्ट, टेक्स्ट उस जो लैंग्वेज है उससे रिलेटेड हो, ये जो लैंग्वेज है वो कहीं भी दूसरी कम्युनिटी से बोरो नहीं की गई हो। इसके अलावा ये जो क्लासिकल लैंग्वेज है और इसका जो मॉडर्न जो डायलेक्ट है, मॉडर्न जो वे है, उससे एक डिफरेंस होना चाहिए, उससे डिसकंटिन्यूटी होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स ये कुछ क्राइटेरिया थे कि 1500 से 2000 साल पुरानी होनी चाहिए, उनका कोई टेक्स्ट होना चाहिए, कोई उनका लिटरेचर होना चाहिए, इसके अलावा बोरो नहीं होनी चाहिए वो लैंग्वेज किसी दूसरी लैंग्वेज से। और एक पॉइंट ये है कि वो जो क्लासिकल लैंग्वेज है उस क्लासिकल लैंग्वेज का और मॉडर्न वे में, मॉडर्न समय में जो लैंग्वेज बोली जाती है उस लैंग्वेज के बीच में एक डिफरेंस होना चाहिए, एक डिस्टिंक्शन होना चाहिए। क्योंकि बेसिकली जो क्लासिकल लैंग्वेज होगी वो originally different kind of language होगी और जो प्रेजेंट समय में जो बोली जा रही होगी जिस लैंग्वेज को वो काफ़ी अलग होगी। तो उनके बीच में एक सेपरेशन होना चाहिए, एक डिस्टिंक्शन होना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये कुछ क्राइटेरिया थे। हमने special office for linguistic minorities के बारे में देखा, हमने शेड्यूल लैंग्वेज के बारे में देखा, हमने जो हमारी छः क्लासिकल लैंग्वेज है उनके बारे में यहाँ पे देखा, उनके क्राइटेरिया देखे कि ये ये क्राइटेरिया होने ज़रूरी हैं। अगर हम बात करें कि इन क्राइटेरियाज होने के बाद में क्या बेनिफिट है, तो फ्रेंड्स बेनिफिट की बात करें तो जो कुछ अवार्ड्स हैं लिटरेचर से रिलेटेड, तो वो अवार्ड फिक्स हो जाते हैं। आपका जो अगर हम बात करें यूजीसी के द्वारा आपका जो यूनिवर्सिटी है वहाँ पे उस लैंग्वेज के बारे में आप रिसर्च चल स्टार्ट हो सकता है। तो फ्रेंड्स ये ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट्स बेनिफिट भी होते हैं किसी भी लैंग्वेज को जो क्लासिकल लैंग्वेज का स्टेटस मिलता है।
और फ्रेंड्स याद रखना कि जो हमारी सिक्स क्लासिकल लैंग्वेज हैं वो शेड्यूल लैंग्वेज भी हैं। ये हमको इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ये हमको याद होना चाहिए कि जो हमारी सिक्स के सिक्स क्लासिकल लैंग्वेज हैं वो हमारी शेड्यूल लैंग्वेज का भी हिस्सा हैं, जो हमारा एट शेड्यूल के अंदर डिफाइन की गई हैं, जो ट्वेंटी टू लैंग्वेज हैं उनको। ओरिजिनली वो फोर्टीन थी, बाद में जो अमेंडमेंट होते हुए सिंधी को ऐड किया गया, कोंकणी, मणिपुरी एंड द नेपाली को ऐड किया गया, उसके बाद में बोडो, डोगरी, मैथिली और संताली को ऐड किया गया। तो इस तरीके से आपको जो लैंग्वेज है ये चैप्टर के बारे में आपको पता होना चाहिए। 2021 के अंदर प्रीलिम्स के अंदर एक क्वेश्चन था, उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए, जो लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। तो फ्रेंड्स आज के लेक्चर में हम इतना ही रखते हैं। ये हमने कुछ जो special officer के बारे में देखा, थ्री फिफ्टी बी के बारे में, ओरिजिनली जब नहीं होता है और स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के थ्रू उनको ऐड किया जाता है। उसके हेडक्वार्टर के बारे में देखा, इलाहाबाद के अंदर था। तो अगर आपको ये जो लेक्चर है वो सही लगा हो फ्रेंड्स, तो अपने जो आपके फ्रेंड्स हैं, जो आपके दोस्त हैं, जो यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं आपके ग्रुप में, तो उन स्टूडेंट्स के साथ शेयर कीजिए इन लेक्चर्स को। और स्टूडेंट्स आप हार्डवर्क कीजिए, हमको ट्वेंटी थ्री एग्ज़ाम के लिए अच्छे से प्रिपरेशन करनी है, ऐसे एग्ज़ाम को क्रैक करना है, तो कंटिन्यू हार्डवर्क कीजिए। इन जो इन्फॉर्मेशन है उनको नोट डाउन कीजिए अपनी नोटबुक्स में जो स्पेशल आपने बनाई हो। तो students thank you, thank you very much.